नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से आप सभी को अपना technical channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कोविड 19 का वैक्सीनेशन का रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करने के लिए अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए और वहां पे सर्च करना आपको सरकारी एग्जाम। जैसे दोस्तों सरकारी एग्जाम को सर्च कीजिएगा, उसके बाद आपके पास इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे फर्स्ट नंबर पर लिखा हुआ है कोविड vaccine registration 2021, उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सबसे नीचे आना और नीचे के फर्स्ट नंबर पे लिखा हुआ है रजिस्ट्रेशन वैक्सीन क्लिक here, तो यहाँ इस क्लिक here पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके पास इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना मोबाइल नंबर डालना है और मोबाइल नंबर डालने के बाद जनरेट ओटीपी पे करना है। जैसे जनरेट ओटीपी पे करेंगे आपके पास ओटीपी आ जाएगा और उसको 177 सेकेंड के अंदर इसमें इनपुट करके फिर क्लिक करना है। तो दोस्तों ओटीपी आ गया है, अब इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब क्या करना है, वेरीफाई पे प्रोसेस पे क्लिक करेंगे। तो चलिए जल्दी से वेरीफाई प्रोसेस पे क्लिक कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आया है रजिस्ट्रेशन नंबर, तो रजिस्ट्रेशन नंबर पे अब क्लिक करेंगे। रजिस्ट्रेशन नंबर पे क्लिक करने के बाद आपका आईडी प्रूफ मांगेगा, उसके बाद पूरा डिटेल्स इसमें फिल करना है। तो पहले आधार कार्ड आईडी प्रूफ दे देते हैं, उसके बाद आधार नंबर डालना है। इसमें आधार नंबर डालने के बाद आपको वही नाम डालना है जो आपका आधार कार्ड पे है। तो पहले अपना आधार नंबर इसमें डिटेल्स भर लेते हैं, उसके बाद फिर अपना नाम डालेंगे वही जो आधार कार्ड पे है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालना है, डेट ऑफ बर्थ का सिर्फ ईयर डालना है कि आपका कौन सा ईस्वी में डेट ऑफ बर्थ है। उसके बाद दोस्तों मेल या फीमेल आप अपना जेंडर सेलेक्ट कर लीजिएगा। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद फिर प्रोसेस पे आगे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपके पास रजिस्ट्रेशन का मैसेज आ जाएगा और आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों जल्दी से फॉर्म भर लेते हैं। तो आप दोस्तों इसमें सब कुछ भर चुके हैं, अब इसमें अपना ईयर डाल लेना। जैसे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आपकी इसमें डेट, मंथ, उसके बाद ईयर, अगर तीनों डालते हैं तो इसमें नहीं लेगा। सिर्फ आपको क्या करना है, इसमें ईयर डालना है कि आपका कौन सी ईस्वी में जन्म तिथि है, डेट है। तो जैसे कि वन ट्रिपल नाइन उन्नीस सौ निन्यानवे में है मेरा, तो उन्नीस सौ निन्यानवे इसमें डालेंगे। उसके बाद फिर रजिस्टर पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों रजिस्टर पर क्लिक कर चुके हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है वैक्सीनेशन रजिस्टर सक्सेसफुल, तो मेरा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो गया और इस तरह से मैसेज आपके मोबाइल में आ जाएगा। तो दोस्तों चलिए जल्दी से मैसेज देख लेते हैं और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। तो अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, dear Bhushan Kumar you have are successfully register for Covid vaccination ID, इतना दिया हुआ है। उसके बाद हेल्पलाइन नंबर भी दिया हुआ है। तो कोविड का रजिस्ट्रेशन मेरा हो गया और कब हुआ है पूरा डिटेल्स देखने के लिए इस पे देख सकते हैं दोस्तों। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और साथ में घंटी का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। Thank you दोस्तों।